हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए लैपटॉप के साथ। जैसा कि आप समझ ही गए हैं, आज हम लेके आए हैं Asus TUF series. जी हाँ, gaming सीरीज में अभी Asus ने नया लैपटॉप लॉन्च किया है Ryzen 8000 सीरीज के साथ। जी हाँ, अभी तक हम देखते आ रहे थे 7000 सीरीज मार्केट में था, अब Ryzen ने 8000 की सीरीज मार्केट में लॉन्च कर दी है। कहने को तो उन्होंने डेस्कटॉप प्रोसेसर के अंदर 9000 भी लॉन्च कर दिया है, लेकिन अभी लैपटॉप में 8000 सीरीज के लैपटॉप आ रहे हैं। अब ये सीरीज शुरू हुई है 8000 जो AI टेक्नोलॉजी के साथ है। वैसे तो देखा जाए तो पहले 7000 में भी, जिसमें 7840 लास्ट में 40 था, वो भी AI सपोर्टेबल था, लेकिन उसमें न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट अलग से नहीं आपको दिखाई देती थी। लेकिन अब जितने भी ryzen7 में या ryzen 5 में कहो या ryzen 3 में, ryzen 3 का तो अभी हम नहीं कह सकते, ryzen 5, ryzen 7 जिसमें भी 8000 सीरीज के अंदर लॉन्च हो रहे हैं, वो सारे AI टेक्नोलॉजी के साथ आपको मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस लैपटॉप को आज हम अनबॉक्स करेंगे, इसका बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाएंगे। मैं आपको बता दूं, ये लैपटॉप हमें मिला है दिल्ली के अंदर yamunavihar में, Asus एक्सक्लूसिव स्टोर है, हमें ये लैपटॉप वहां से मिला है। अगर आपने भी लैपटॉप लेना है तो आप यहाँ पे एक बार जरूर चेक करिएगा, नंबर हमने नीचे दे रखे हैं। और दोस्तों, जो हमारे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा Laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, Laptop Master चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, करते हैं लैपटॉप को अनबॉक्स। तो दोस्तों, लैपटॉप हमने अनबॉक्स कर लिया है। सबसे पहले जैसे कि अब आपको दिखाते हैं पावर कोड जो नॉर्मली हर लैपटॉप में आती है, मैनुअल। अगर हम अडेप्टर की बात करें तो 200 वाट का पावर अडेप्टर है। पोर्ट देखते हो यूएसबी टाइप सी है। बेसिकली अगर आप देखेंगे तो टाइप सी भी नहीं है और यूएसबी नहीं है। ये पोर्ट आपके लैपटॉप को 30 मिनट्स के अंदर 50% तक चार्ज कर देता है। तो चलिए आइए देखते हैं आप लैपटॉप। देखिए, सबसे पहले gaming laptop है, लेकिन बहुत लाइट वेट है। जी हाँ, आप नॉर्मली 14 इंचेस के लैपटॉप भी देखते हैं तो 1.4 केजी के होते हैं, ये भी 1.46 केजी का लैपटॉप, बहुत लाइट वेट लैपटॉप है। gaming laptop Asus ही बनाता है, बाकी किसी में आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। अगर मैं आपको इसकी मोटाई की बात भी करूं तो 1.69 सेंटीमीटर इसकी मोटाई आप लेंगे तो 1.69, आप देखिए बहुत ज्यादा स्लीक लैपटॉप है, बहुत ज्यादा लाइट वेट लैपटॉप है। लाइट वेट gaming के अकॉर्डिंग, वैसे तो लाइट वेट आप 1.2 केजी, 1.3 केजी भी आप ले सकते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू gaming ये बहुत लाइट वेट लैपटॉप है। ग्रे कलर का, ये जैगरी ग्रे कलर का लैपटॉप है। अगर मैं बैक पैनल भी आप देखूं तो आप पीछे काफी एग्जॉस्ट दे रखे हैं, काफी इन्होंने दे रखा है वेंटिलेशन के लिए। आप देखेंगे रबड़ ग्रिप है साथ में दे रखी है। अगर हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बहुत बहुत बेटर बिल्ड क्वालिटी Asus ने अपने इस लैपटॉप में दी है। हम ये देखते हैं एक हाथ से ओपन होता है, एक हाथ से बहुत ही इजीली ओपन हो गया है। तो दोस्तों आप ये देखिए, कितना स्लीक लैपटॉप है, gaming laptop आपको asus ने दिया है। तो चलिए दोस्तों लैपटॉप के पोर्ट्स देखते हैं, उसके बाद लैपटॉप के देखेंगे कॉन्फ़िगरेशन। अगर हम लैपटॉप के लेफ्ट साइड में देखेंगे तो जो सबसे पहला पोर्ट आपको मिलता है वो है USB 3.2 Gen 2 Type A। दूसरा पोर्ट आपको मिलता है USB 3.2 Type C support, display port 1.4 G sync के साथ। आप इस लैपटॉप को type C port, type C adapter से भी चार्ज कर सकते हैं। 100 वाट के टाइप सी अडेप्टर को ये सपोर्ट करता है। उसके नेक्स्ट आपको मिलता है micro SD card reader. Laptop के राइट साइड में अगर आप देखते हैं तो जो सबसे पहला पोर्ट आपको मिलेगा वो है asus का स्लिम पावर जैक। लैपटॉप को चार्ज करने के लिए HDMI मिलेगा दूसरा 2.1 लैपटॉप पे प्रोजेक्टर और एलईडी भी कनेक्ट करने के लिए। फिर आपको मिलता है USB 4 type C support display port 2.1 power delivery 3.0 के साथ। नेक्स्ट आपको फिर मिलेगा USB 3.2 Gen 2 Type A और एक आपको मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक हेडफोन और माइक को कनेक्ट करने के लिए। दोस्तों कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखते हैं तो प्रोसेसर देखिए, इस लैपटॉप के अंदर जो सबसे मेन है प्रोसेसर है Ryzen 7 double eight four five H S. हम अपने चैनल पे जो सबसे पहला 8000 सीरीज में हम लैपटॉप अनबॉक्स कर रहे हैं वो ये है विद रेडियन 780M graphics के साथ। बेस स्पीड है 3.8 गीगाहर्ट्ज, कोर्स है 6। देखिए यहाँ पे हमें ये एक्सप्लेन करना बड़ा जरूरी है, 8 कोर्स हैं, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। बहुत लोग कहते हैं कि जी intel हमें 14 कोर्स देता है, 16 कोर्स देता है। हमेशा याद रखिए 14 कोर्स में भी आपको सिर्फ और सिर्फ 4 कोर मिलते हैं परफॉर्मेंस कोर। यहाँ पे आपको सारे के सारे कोर्स जो मिलते हैं वो परफॉर्मेंस कोर होते हैं। वहां पे आपको बाकी वो एफिशिएंट कोर देता है कि 8 एफिशिएंट कोर होंगे, हो गए और 2 कोर जो ai प्रोसेसर में आ रहे हैं वो NPU में आपके चले जाते हैं लो पावर एफिशिएंट कोर के अंदर। तो यहाँ पे बिल्कुल भी आप कंपेयर मत करिएगा कि वो 14 कोर है, यहाँ पे 8 कोर है। यहाँ 8 के 8 आपके परफॉर्मेंस कोर है, यानी जो मैक्सिमम इसकी टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी 5.1 गीगाहर्ट्ज है, 8 के 8 कोर आपके वहां तक वर्क करेंगे। लॉजिकल प्रोसेसर 16 है। और एक बात और मैं बता दूं, ये प्रोसेसर 4 नैनोमीटर का है। जी हाँ, जो AMD ने अपने 8000 में लॉन्च किया है डबल एट फोर फाइव को, वो 4 नैनोमीटर का प्रोसेसर है। और हम intel के प्रोसेसर देखते हैं वो 10 नैनोमीटर के होते हैं। ये याद रखिएगा, जितने नैनोमीटर आप कम होते चले जाएंगे उतनी परफॉर्मेंस प्रोसेसर की बहुत बेटर होता, होती चली जाएगी। तो ये प्रोसेसर बहुत ही पावरफुल है विद ai टेक्नोलॉजी के साथ। ये प्रोसेसर AMD ने लॉन्च किया है। इसमें आपका एच, उस intel की तरह NPU नहीं दिखाई देता है। यहाँ पे जब हम देखते हैं तो NPU, लेकिन ये न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट्स के साथ AMD ने लॉन्च किया है। मेमोरी की बात करेंगे तो 16 GB आपको इसमें मिलती है L P D D R five X जिसकी स्पीड 7500 मेगाहर्ट्ज है। जब लैपटॉप ओपन करेंगे तब आपको दिखाएँगे कि इनबिल्ट है या उसमें रैम लगी हुई है। डब्ल्यू डी की वन टीबी की SSD आपको मिलती है जेन फोर की। जी हाँ, जेन फोर की SSD है इसके अंदर वन टीबी की, जिसका स्पेस आपको मिलता है nine five four GB. Graphics देखिए, Nvidia graphics, Nvidia GeForce RTX 4050 है। इसमें आपको six GB L P D D R six graphics मिलता है। जी हाँ, एक बार हम इसकी टीडीपी भी चेक कर लेते हैं। हम यहाँ पे हम देखते हैं आपकी जो मैक्सिमम ग्राफिक्स पावर है 100 वाट, जी हाँ 100 वाट तक बूस्टअप होके आपकी इसकी टीजीबी जाती है। सिक्स जीबी का आपका इसका ग्राफिक्स है और आपका जो शेयर्ड मेमोरी होती है, ग्राफिक्स मेमोरी होती है, वो 7.6, टोटल 13.6, लेकिन हम मेन डेडिकेटेड को ही कैलकुलेट करते हैं। ये आप देख रहे हैं जीपी वन, जैसे कि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, जो amd जितने भी अपने प्रोसेसर लॉन्च करता है सब में अपनी प्रोसेसर में डेडिकेटेड मेमोरी होती है, ग्राफिक्स मेमोरी, जो आपको intel में देखने के लिए नहीं मिलेगी। इसमें भी डेडिकेटेड जीपीयू मेमोरी जो आपको मिलती है फोर फोर एट एमबी की होती है। अगर हम इसे शेयर्ड के साथ ऐड करेंगे तो एट पॉइंट वन जीबी हो गया है, लेकिन हम अपना कंपेयर हमेशा करते हैं जीपीयू जो आपका ये आरटीएक्स सिक्स जीबी आपको मिलता है nvidia DDR6। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं, जो वॉइस अभी आप सुन रहे थे कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते हुए, वो हमने इसी लैपटॉप के माइक से रिकॉर्ड करी थी, इसके माइक को टेस्ट करने के लिए। हम डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको 14 इंचेस का 2.5 के डिस्प्ले मिलता है। रेजोल्यूशन 2560 टू 1600 आपको WQXGA display आपको मिलेगा, जिसका एस्पेक्ट रेशियो 16:10 है, 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 400 निट्स का आपको ब्राइटनेस मिलता है, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले आपको इसमें मिलता है और 100% एसआरजीबी आपको इसकी स्क्रीन में मिलता है। वेबकैम की बात करें, इसमें आपको 1080p का फुल HD IR camera मिलता है विद डुअल एरे माइक्रोफोन के साथ। इसमें आपको 14 इंचेस का फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड मिलेगा विद 4 हॉट कीज के साथ। तो चलिए दोस्तों लैपटॉप का बैक पैनल ओपन करके आपको दिखाते हैं। देखिए लैपटॉप हमारा ओपन हो गया है। दो फैन आपको इसमें मिलते हैं। gaming laptop है, आपको पता ही है 89 ब्लेड्स के दो फैन आपको इसमें asus ने दिए हैं। एक ग्राफिक के साथ कनेक्ट है, एक प्रोसेसर के साथ। एक देखेंगे रैम आपको यहाँ पे इनबिल्ट रैम मिली है। नॉर्मली हम देखते हैं gaming के अंदर अपग्रेडेशन की ऑप्शन होती है, लेकिन इस लैपटॉप में आपको रैम अपग्रेड करने की कोई ऑप्शन नहीं है। सिक्सटीन जीबी तो सिक्सटीन जीबी ही रहेगी। यहाँ पे आपकी मिलती है वन टीबी की SSD लगी हुई है इस स्लॉट में, वन टीबी SSD। साथ में यहाँ पे इन्होंने एक स्टोरेज और दी है, स्टोरेज इन द सेंस कि एक पोर्ट और दे रखा है, एक स्लॉट और देखा है। आप अगर SSD और वन टीबी अपग्रेड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, बिना जो अभी एग्जिस्टिंग लगी हुई है उसको बिना छेड़े। साथ में आपको मिलता है वाईफाई सिक्स ई और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ई यहाँ पे आपको मिलता है। बैटरी आपको 73 वर्क आवर्स की बैटरी आपको इसके अंदर मिलती है। साथ में आप देखिएगा दो स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं जो आपको asus ने यहाँ पे दिए हैं।
तो कहने का मतलब यही है कि इस लैपटॉप में सिर्फ़ और सिर्फ़ आप SSD अपग्रेड कर सकते हैं, रैम अपग्रेड नहीं कर सकते। SSD आप इजीली अपग्रेड कर सकते हैं बिना एग्जिस्टिंग SSD को निकाले। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया asus ने जो हाल ही में लॉन्च किया है Asus TUF 14 inches में ryzen7 में 8000 सीरीज़। जी हाँ, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी था 8000 सीरीज़। हमने कॉन्फ़िगरेशन देखी 16 जीबी, 4050 ग्राफिक्स और 1 टीबी के साथ। देखिए अगर मैं इस लैपटॉप की बात करूँ तो ये कंप्लीट एक पैकेज 14 इंचेस के अंदर जिन लोगों को भी पसंद है लाइट वेट लैपटॉप लेकिन हैवी मशीन, तो वो ये आपको asus ने दे दी है। 14 इंचेस में उन्होंने आपको सब कुछ दे दिया है। स्क्रीन भी हमने देखी 100% sRGB, refresh rate भी हमने 165 जीबी देखा, हमने कीबोर्ड भी देखा कि इसमें को पायलट भी आपको हॉट कीज भी दे दी है, बैकलिट है वो तो खैर नॉर्मल है बैकलिट, लेकिन हॉट कीज भी आपको इसमें मिल गई है ai टेक्नोलॉजी के साथ, वो भी आपको इसमें मिल गया। आपको स्क्रीन भी टू के मतलब ईच एंड एवरीथिंग आपको इसमें asus ने एक 14 इंची के लाइट वेट लैपटॉप में आपको दे दी है। और प्राइसिंग भी जो asus ने रखी है वो भी वन लाख थर्टी थाउज़ेंड इसके नीचे ही आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये प्राइस वो हम बता रहे हैं, ये asus ने अपनी मार्केट प्राइस रखा है। मार्केट में आप जब जाएँगे बार्गेन करेंगे तो इसमें पांच सात हजार का फर्क आ जाएगा। अगर आप 14 इंचेस का लैपटॉप चाहते हैं और gaming laptop भी, तो आपके लिए ये परफेक्ट मशीन asus ने आपको दे दी है। asus इसके साथ आपको वन ईयर की वारंटी दे रहा है ऑन साइट। अगर आप एक्सटेंड कराना चाहें तो आप करा सकते हैं वन ईयर से थ्री ईयर भी, और अगर आप एक्सीडेंटल डैमेज भी लेना चाहते हैं तो वो भी आप asus से ले सकते हैं। लेकिन हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप वारंटी एक्सटेंड कराएं हमेशा उसी ब्रांड की कराएं जिस ब्रांड का आप लैपटॉप ले रहे हो, वो चाहे asus हो चाहे एचपी, डेल या लेनोवो, कोई भी ब्रांड हो, लेकिन उसी की अपडेट करिएगा। बहुत नॉमिनल रेट में आपको वो ब्रांड, जितने भी ब्रांड्स हैं सब आपको वारंटी एक्सटेंड करके दे देते हैं। मार्केट में बारह तेरह हजार भी ले लेते हैं, फिर भी आपको वारंटी नहीं मिलती है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आगे आने वाली नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएं। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए लैपटॉप के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।